हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Raj Sarkari job twenty four में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं rajasthan ptet counselling दो हज़ार बाईस के बारे में, जो कि आज की डेट में लेटेस्ट अपडेट यही निकल कर आ रहे हैं कि यहाँ पर जो टू इयर्स की जो बीएड है उसका फोर्थ अलॉटमेंट रिजल्ट यहाँ पर आज आने वाला है, यानी कि तीस तारीख की डेट में आपका यहाँ पर फोर्थ लिस्ट जारी होने वाली है। साथ में आपको यहाँ पर जो थर्ड वेटिंग लिस्ट जारी की गई थी उसका अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी तीस नवंबर की डेट में जारी किया जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल वेबसाइट पर अभी अपडेट नहीं हुआ है। तो आज की डेट में क्या कितने बजे यहाँ पर आपका रिजल्ट जारी होगा इसके बारे में बात करने वाले हैं। साथ में फोर इयर्स बीएड वाली जो कैंडिडेट है इनका यहाँ पर जो जो सेकेंड राउंड निकाला गया है, तो आपको यहाँ पर उसका राउंड का जो अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन है उनके लिए अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन कब आएगा, न्यू अपवर्ड मूवमेंट कब आएगा, इसके बारे में बात करने वाले हैं। और फोर इयर्स बीएड की जो थर्ड लिस्ट है वो भी आ सकती है या फिर नहीं आएगी, इसके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। और साथ में बात करने वाले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि जो छात्रवृत्ति की अंतिम तिथि है आज रहने वाली है, क्या अंतिम तिथि आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, इस पर भी यहाँ पर कंप्लीट इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले जो भी कैंडिडेट चैनल पर पहले बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको rajasthan PTT, Rajasthan B S T C, Rajasthan government job से रिलेटेड हर एक प्रकार की ऑफिशियल अपडेट्स लगातार मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कि ऑफिशियल वेबसाइट पर पीटीटी की अपडेट के बारे में। तो इसके लिए आपको यहाँ पर पीटीटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते हैं और यहाँ पर जो आपका प्रिंट अलॉटमेंट लेटर का ऑप्शन है आज की डेट में देखने को मिल जाएगा। और इसकी जो एक्सपेक्टेड डेट है आपको पता होगा कि जो पिछले वाला जो अलॉटमेंट लेटर जारी किया गया था, लिस्ट जारी हुई थी, उसकी जो डेट है वो भी आपको यहाँ पर डेट आज की बताई गई थी, लेकिन आपको अपडेट कल मिली थी। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं और जो टू इयर्स बीएड वाले कैंडिडेट हैं इनके लिए आपका सेकंड जो अलॉट है सेटिंग सेकंड वेटिंग लिस्ट साथ में अपवर्ड मूवमेंट का जो रिजल्ट है तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस की डेट में डिक्लेयर होना है, लेकिन अभी तक कोई भी अपडेट आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। जैसे टू इयर्स बीएड वाले सेक्शन पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी अपडेट नहीं है। यहाँ पर वो अपडेट देखने को मिलेगी प्रिंट अलॉटमेंट लेटर का ऑप्शन, वहाँ पर आप फोर्थ लिस्ट का रिजल्ट साथ में अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी यहाँ से चेकआउट कर पाएंगे। आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा प्रिंट अलॉटमेंट लेटर का, वहाँ पर क्लिक करके आप अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट साथ ही साथ फोर्थ लिस्ट का रिजल्ट भी यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। और आपका यहाँ पर डाउट बना रहा है बना रहा है यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो वेटिंग लिस्ट है तो वेटिंग लिस्ट तो सेकंड यहाँ पर निकाले गए हैं, लेकिन आपको जो लिस्ट की बात की जाए तो फोर्थ लिस्ट इसको यहाँ पर मान सकते हैं। ठीक है, क्योंकि पहली लिस्ट यहाँ पर जारी की गई थी, पहली पहले के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट वेटिंग लिस्ट निकाली गई थी, इसके बाद आपको यहाँ पर सेकंड वेटिंग लिस्ट यहाँ पर निकाली गई थी, इसलिए आपको यहाँ पर एक दो तीन चार और सेकंड यहाँ पर निकाले गई, तो चार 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 लिस्ट आपको यहाँ पर निकल चुकी है अब तक। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं पूरी अपडेट। इसके बाद आपको यहाँ पर जैसे आपका अलॉटमेंट लेटर यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर जिनको नया कॉलेज मिलेगा उनको बाईस हज़ार की फीस जमा करवानी है और जिनको अपवर्ड मूवमेंट के दौरान कॉलेज मिलेगा उनको भी कुछ भी कुछ भी जमा नहीं करवानी है। यानी कि आपको नई डॉक्यूमेंट जमा करवाने हैं, नहीं आपको फीस जमा करवानी है, केवल केवल आपको प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर जाकर अपना अलॉटमेंट लेटर चेक कर लेना है और एडमिशन स्टेटस पर चेक करके आपको जो आपका जो एडमिशन स्लिप है, प्रोविजनल एडमिशन स्लिप, वो आपको निकाल लेना है और कॉलेज जाकर उसको आपको जमा करवाना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर जिनको कॉलेज मिलेगा उनका जो रिजल्ट है, रिजल्ट आपको यहाँ पर सो फ्रेंड रिपोर्टिंग करनी होगी, जिसकी यहाँ पर तीस नवंबर से लेकर तीन बारह तीन दिसंबर तक आप अपनी रिपोर्टिंग कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ बाईस हज़ार की फीस जमा करवा पाएंगे, जिसके लास्ट डेट यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं जो फोर इयर्स वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए। फोर इयर्स वाले कैंडिडेट के लिए यही अपडेट है कि आपकी जो जो अपवर्ड मूवमेंट का यानी कि आपको जो लिस्ट जारी की गई है, सेकेंड अलॉटमेंट लेटर यहाँ पर जारी किया गया है, तो इनके लिए भी अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन दिया जाएगा। तो कब तक आएगा इसके बारे में यहाँ पर एक्सपेक्टेड डेट में आपको यहाँ पर बता देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं टू इयर्स बीएड की बात की जाए तो यहाँ पर इसका प्रोसेस चलने वाला है तीन नवंबर तीन दिसंबर तक, ठीक है। तो तीन दिसंबर के बाद ही आपको इसका प्रोसेस देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपको यहाँ पर पाँच दिसंबर से पहले पहले या फिर लास्ट से लास्ट आपको यहाँ पर दस दिसंबर से पहले पहले आपको अपवर्ड मूवमेंट का जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएगा। अप्लाई फॉर अपवर्ड मूवमेंट का न्यू शेड्यूल यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। आशा है कि आपको यहाँ पर पाँच तारीख से पहले पहले आपका ऑप्शन यहाँ पर दे दिया जाएगा। जैसे इसका जो प्रोसेस है टू इयर्स बीएड का प्रोसेस कंप्लीट होता है, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट प्रोसेस यहाँ पर आ जाएगा अप्लाई अपवर्ड मूवमेंट का। और साथ में आपको यहाँ पर देख सकते हैं सेकेंड जो काउंसलिंग जारी की गई उसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं जो थर्ड लिस्ट जारी की जाएगी उस पर भी यहाँ पर थोड़ी सी मैं आपको बता देता हूँ कि जो थर्ड लिस्ट है हंड्रेड परसेंट आने वाली है, क्योंकि जो सेकंड जो काउंसलिंग हुई इसमें भी कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो एडमिशन नहीं ले पाएंगे किसी कारणवश, तो उस जो सीटें खाली बचेगी उस पर आपको यहाँ पर वेटिंग लिस्ट निकाली जाएगी, यानी कि आपको थर्ड लिस्ट हंड्रेड परसेंट आने वाली है। तो आपको निराश होना नहीं होना है, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, ठीक है। और जिसका भी यहाँ पर बी एस टी सी में अच्छे खासे मार्क आ रहे हैं तो आपको काउंसलिंग जरूर करवा लेना है। काउंसलिंग की लास्ट डेट को यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। आपको यहाँ पर तीन हज़ार की फीस आप यहाँ पर जमा करवा सकते हैं, जो कि दो नवंबर लास्ट डेट रखी गई है। इसके बाद कॉलेज चॉइस भर सकते हैं, जिसकी तीन नवंबर लास्ट डेट रखी गई है। तो फोर जो टू फोर इयर्स वाले कैंडिडेट बी एस टी सी के लिए अप्लाई किया है तो आपको जरूर काउंसलिंग करवानी चाहिए। आपको कॉलेज मिलने की संभावना रहे, जिसके भी कम नंबर आए हैं जरूर काउंसलिंग जरूर करवाएगा, ठीक है। तो यही थी इंपॉर्टेंट सा अपडेट्स। अब बात करते हैं कि आपको यहाँ पर जो स्कॉलरशिप के फॉर्म जिन्होंने अभी तक नहीं भरे हैं, जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, तो उनको क्या करना होगा। तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है। आपको वेट करना है क्योंकि लास्ट डेट भी बढ़ेगी, क्योंकि पिछले साल जो आ, दो हज़ार इक्कीस का जो सेशन रहा है उसमें जनवरी तक आपको यहाँ पर मध्य जनवरी तक आपके फॉर्म भरवाए गए थे स्कॉलरशिप के, और इस बार भी आपके यहाँ पर लास्ट डेट हंड्रेड परसेंट आपकी यहाँ पर लास्ट डेट बढ़ने वाली है। आज की यहाँ पर आज यहाँ पर लास्ट डेट है तीस नवंबर, इसकी यहाँ पर लास्ट डेट है स्कॉलरशिप की। और ऐसे स्टूडेंट, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुई है।
और जो बी एस टी सी वाले जो कैंडिडेट हैं, जो एस टी या फिर एस सी कैंडिडेट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, वो भी बी एस टी सी के जो स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करेंगे। जब तक उनको कॉलेज नहीं मिलेगा तो वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे, इसलिए उनके लिए भी आपको स्कॉलरशिप की फॉर्म की लास्ट डेट बढ़ाई जाएगी। लगभग आपको मैं एक्सपेक्टेड लास्ट डेट बता सकता हूँ कि इकतीस जनवरी तक आपके यहाँ पर फॉर्म भरवाए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट है, इकतीस दिसंबर तक हो सकते हैं। इकतीस दिसंबर के बाद भी आपको यहाँ पर दो हज़ार बाईस के पंद्रह पंद्रह जनवरी लास्ट तक आपकी फॉर्म भरवाए जा सकते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स इकतीस दिसंबर है, ठीक है, इकतीस दिसंबर आप तक आपके यहाँ पर लास्ट डेट बढ़ाई जा सकती है। और जैसे ही अपडेट आ जाएगी स्कॉलरशिप की लास्ट डेट की तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा दूंगा और पीटीटी की जो भी अपडेट आएगी आपको लगातार देता रहता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें और चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। और कोई भी सवाल कोई भी सुझाव तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत। और फ्रेंड्स आपको मैं टाइम तो बताया नहीं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर देखते हैं जो टू इयर्स का बीएड अलॉटमेंट लेटर यानी कि आपका जो अपॉइंटमेंट का रिजल्ट है आपको लगभग ग्यारह बजे तक आपको यहाँ पर चेकआउट कर लेना। ग्यारह बजे तक नहीं आएगा तो कल मॉर्निंग में छः छः पाँच बजे तक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। हर बार की तरह आपको यहाँ पर जो अलॉटमेंट लेटर है लेट जारी करते हैं, ठीक है। तो आपको साढ़े दस या ग्यारह बजे तक चेक कर लेना है। आपको यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करके आपको अपॉइंटमेंट का जो प्रिंट अलॉटमेंट लेटर का ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।